Hello guys, welcome to website developers. आज के इस ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे blogger template की जिसको आप अगर अपने blogger पर लगाते हैं तो आपको Adsense approval भी मिल जाता है और इसका customisation भी ईजी है और इससे सर्च कंसोल में आपकी रैंकिंग भी बढ़ती है और मीन्स आपके आर्टिकल्स गूगल पर रैंक करते हैं और आपकी वेबसाइट की परफॉर्मेंस अच्छी होती है। इससे व्यूअर्स आपकी वेबसाइट में ज़्यादा आते हैं और Adsense approval भी जल्दी मिलता है और आपकी मनी अर्निंग भी ज़्यादा बढ़ जाती है क्योंकि आपका Adsense approval जल्दी हो जाता है। इसको लगाने के लिए तीन स्टेप हम करेंगे। सबसे पहले हम आपको download by theme करना सिखाएंगे, उसके बाद set theme on Blogger, Blogger में theme सेट करना और लास्ट में customisation बताएंगे। तो आइए पहला स्टेप करते हैं, डाउनलोड और बाय theme. इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करना है तो आप इस पेज पर पहुंच जाएंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ी स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर इसकी डिटेल्स वगैरह लिखी गई हैं, आपको ये डिटेल पढ़ लेनी है। अब यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, live preview now, buy forty nine rupees only and download free version. तो मैं पहले लाइव प्रीव्यू करता हूँ। तो आप देख सकते हैं यह कितनी अच्छी लग रही है theme. आप इसे अपने वेबसाइट में लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको कई ऑप्शंस मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको टिकर न्यूज़ वगैरह सब कुछ मिल जाता है, सोशल मीडियाज़ मिल जाती हैं और फुटर भी काफ़ी अच्छा है, रिसेंट पोस्ट, लेटेस्ट पोस्ट, ये सभी आपको मिल जाती हैं और इसका लुकिंग भी बहुत अच्छा है। तो आप इसे प्रीमियम वर्जन ले सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छा एडवांस फीचर के साथ है। सबसे पहले मैं आपको प्रीमियम वर्जन बाई करना सिखाता हूँ, उसके बाद मैं आपको फ्री वर्जन भी डाउनलोड करना सिखाऊंगा। जैसे ही मैं बाय नाउ पर क्लिक करूँगा तो यह पेज आ जाएगा। यहाँ पर हमें अपनी डिटेल फिल करनी है। पहले मैं अपना नाम, दूसरे में ईमेल आईडी और तीसरे कॉलम पर अपना मोबाइल नंबर, ये सभी डिटेल सही सही फिल करें क्योंकि अगर कोई एरर होती है पेमेंट में या फिर आपका पेमेंट कट गया है और आपकी theme डाउनलोड होती है तब इसी डिटेल के अकॉर्डिंग आपको theme मिलेगी और सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आपको इस पेज पर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर आपको दो तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, पे या पेटीएम, पेपल और डेबिट कार्ड। मैं यहाँ पर पेटीएम से पेमेंट कर रहा हूँ क्योंकि यह सरल है। और यहाँ पर आपको हैकर कम्युनिटी दिखेगा, आपको इससे डरना नहीं है। मुझे बचपन में हैकर कहा जाता था, इसलिए मैंने अपने पेटीएम का नाम भी हैकर कम्युनिटी रख दिया। आपको सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है और इसके बाद प्रोसीड टू पे करके आपको पेमेंट कर देना है और आपकी theme डाउनलोड हो जाएगी। आइए अब इसे हम फ्री वर्जन में डाउनलोड करना सिखाते हैं। तो आपको रिटर्न उसी वेबसाइट पर आना और स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर डाउनलोड फ्री वर्जन लिखा है, उसके बाद उस पर क्लिक करना है और उसके बाद यह टाइमर चालू हो जाएगा। मैं थोड़ी वीडियो फास्ट कर दे रहा हूँ और ये टाइमर कंप्लीट होने के बाद यह theme आपकी डाउनलोड हो जाएगी। ये देखिए यहाँ पर डाउनलोड दिख रहा है R C ads free version, तो यह डाउनलोड हो चुकी है। तो यहाँ से हमारा पहला स्टेप भी कंप्लीट होता है। आइए सेकंड स्टेप की ओर चलते हैं, सेट theme ऑन blogger. इसमें हम blogger में theme सेट करेंगे।
तो सबसे पहले आपको अपने फाइल मैनेजर को ओपन करना है, जहाँ पर यह theme डाउनलोड हुई है उसे एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो मैं इसे राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट here कर रहा हूँ। अब आपको अपने blogger पर जाना है और यहाँ पर आपको theme का सेक्शन दिख रहा है, उस पर क्लिक करना है। अब कस्टमाइज़ के बगल में बने इस आइकन पर क्लिक करें और रिस्टोर पर क्लिक करें। अब यहाँ अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करें। अब आपको अपनी theme चूज़ करना है और ओपन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको लास्ट बॉटम में दिख रहा होगा रिस्टोरिंग theme. आपको तब तक वेट करना है जब तक यह लिखा जाता है। रिस्टोरिंग theme कुछ देर तक लिखा जाता है, उसके बाद रिस्टोर्ड सक्सेसफुली इसका मैसेज आपको आ जाएगा। अब यहाँ पर हम व्यू ब्लॉग करके देखते हैं कि theme हमारे ब्लॉग पर सेट हो चुकी है कि नहीं। तो यह हमारे ब्लॉग पर सेट हो चुकी है, आप देख सकते हैं सभी फीचर आ गए हैं, क्योंकि मैंने प्रीमियम वर्जन बाई किया था तो यहाँ पर प्रीमियम वर्जन के सभी फीचर आ गए हैं। फुटर में सिर्फ मेरा क्रेडिट है, किसी और वेबसाइट का क्रेडिट नहीं है। तो चलिए अब हम दूसरा मेथड बताते हैं। कई बार आप इस रिस्टोर करते हैं तो theme प्रॉपरली सेट नहीं होती, जिससे आपकी वेबसाइट का लुक बिगड़ जाता है। तो उसके लिए आप कस्टमाइज के बगल में बने इस आइकन पर क्लिक करना है और एडिट एच टी एम एल पर जाना है। अब आपको फाइल मैनेजर में जाना है और अपनी theme को ओपन विथ नोटपैड, मतलब नोटपैड से ओपन करना है। यह मेथड सिर्फ लैपटॉप में होगा, मोबाइल में भी कर सकते हैं, पर थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटी होती है। अब इसे कंट्रोल लेकर के कॉपी कर लेना है। अब आपको आना है अपने blogger पर। अब इसे सिलेक्ट ऑल करेंगे और कंट्रोल भी कर देंगे, यानी पेस्ट कर देंगे। उसके बाद सेव पर क्लिक कर देंगे। यह सेव हो चुकी है। इस मेथड में आपकी theme में कोई गड़बड़ी नहीं होती और आपकी वेबसाइट का लुक भी नहीं बिगड़ता है। तो आइए देखते हैं। हाँ, बिल्कुल सही। तो अब हमारा दूसरा स्टेप भी कंप्लीट होता है, सेट theme ऑन blogger. अब आते हैं तीसरे स्टेप की ओर, कस्टमाइज theme. इसमें हम theme के ऑप्शंस को एडिट करेंगे। इसके लिए blogger पर जाकर आपको लेआउट के सेक्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको theme ऑप्शंस बहुत सारे दिख जाएंगे। सबसे पहले मैं पहला ऑप्शन आपको दिखाता हूँ। इस पर एडिट पर क्लिक करें। अब यहाँ पर आपको लिखा है फुल विड्थ वर्जन, ट्रू और फॉल्स। तो आपको स्मॉल लेटर में ट्रू करके दिखाता हूँ। ट्रू लिखना है, जिससे आपकी वेबसाइट अभी इस टाइप की है। अब देखना रिफ्रेश करने पर यह वेबसाइट इस टाइप की। यह भी काफ़ी अच्छा लगता है डेस्कटॉप साइट्स पर। आपकी स्क्रीन बड़ी है तो आपकी वेबसाइट ऐसे दिखती है, तो यह भी काफ़ी खूबसूरत होता है। तो यहाँ से आप इस तरह भी कर सकते हैं। मैं इसे वापस प्रीवियस वर्जन में करने के लिए और यहाँ पर ट्रू की जगह फॉल्स लिख दूंगा। सब कुछ आपको स्मॉल लेटर में लिखना है और यहाँ सेव पर क्लिक कर देना। अब देखेंगे अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करके तो यह theme वापस से पहले जैसे हो गई है। तो यहाँ से आपने पहला ऑप्शन सीख लिया है कि आपको इसे किस प्रकार यूज़ करना है। इसी प्रकार आइए हम टॉप मेन्यू को एडिट करते हैं। टॉप मेन्यू को एडिट करने के लिए टॉप मेन्यू वाले सेक्शन पर एडिट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर कुछ ऑप्शंस पहले से ही दिए गए हैं, आप ऊपर देख सकते हैं। ये टॉप मेन्यू होता है, तो आपको इसे एडिट करके अपनी लिंक्स लगाना है। मैं यहाँ पर टॉप मेन्यू लिख देता हूँ ताकि मुझे समझने में आसानी हो। यह यूजर को नहीं दिखता है। और यहाँ आपको डू नॉट सॉर्ट वगैरह रहने देना, आपको इसमें छेड़छाड़ नहीं करनी। अब आपको होम पेज के पेंसिल के आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ से अपने होम पेज का लगाने के लिए स्लैश लिख देंगे तो आपके होम पेज की लिंक ऑटोमेटिक लग जाएगी। अब अबाउट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने अबाउट अस पेज की लिंक देना है। अगर आप अबाउट अस पेज नहीं बनाया है तो उसे बनाना हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में सिखाएंगे, तो प्लीज़ उसे देखें, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। अब इसी प्रकार कॉन्टैक्ट के में बने पेंसिल के आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट अस पेज की लिंक देनी है। तो मैं अपना यूआरएल पेस्ट कर रहा हूँ कॉन्टैक्ट अस। इन सब भी पेज को बनाना मैं अपनी वीडियो में सिखाऊंगा, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसी प्रकार डिस्क्लेमर के पेंसिल पर क्लिक करेंगे, यह एडिट का सिंबल होता है और लिंक पेस्ट करना है। इसी प्रकार टर्म एंड कंडीशन, यहाँ पर भी आपको अपना पेज लिंक देना है और सेव पर क्लिक कर देना है। अब इसी प्रकार प्राइवेसी पॉलिसी को भी करते हैं, यहाँ पर हम अपने प्राइवेसी पॉलिसी पेज की लिंक देंगे और सेव पर क्लिक कर देंगे। और ये साइट मैप पेज है, अगर आपने नहीं बनाया तो इसे डिलीट कर सकते हैं, डिलीट के आइकन पर क्लिक करके। और इन्हें टॉप बॉटम करने के लिए ये एरो कीज़ हैं, इनसे आप इन्हें टॉप बॉटम कर सकते हैं अरेंज। मैं यहाँ जैसे एग्जांपल के लिए कुछ को टॉप कुछ को बॉटम कर दे रहा हूँ ताकि आपको डिफरेंस पता चल जाए। अब यहाँ पर हम सेव पर क्लिक कर देंगे और अगर हमें कुछ नया आइटम ऐड करना है तो ऐड न्यू आइटम पर क्लिक कर सकते हैं, सेव पर क्लिक कर देना है। अब आते हैं वेबसाइट में, रिफ्रेश करते हैं, तभी इस टाइप का मेन्यू अब देखिएगा हमने टॉप बॉटम किया था, सब चेंज हो जाएंगे। होम, उसके बाद कॉन्टैक्ट है, उसके बाद अबाउट, उसके बाद टी एन सी प्राइवेसी। यहाँ पे साइट मैप हमने डिलीट कर दिया था, वह डिलीट हो चुका है। तो आपने देखा कि आप टॉप मेन्यू किस तरह एडिट कर सकते हैं। अब आइए एडिट करते हैं टॉप सोशल विडगेट को। ये यहाँ पर बने हुए हैं, इसके लिए हमें टॉप सोशल विडगेट पर एडिट पर क्लिक करना है। अब यहाँ ट्विटर की लिंक पेस्ट करनी है, पेंसिल के आइकन पर क्लिक करके ट्विटर की लिंक पेस्ट कर देनी है और सेव पर क्लिक कर देना है। इसी प्रकार सभी को क्लिक करके कर सकते हैं आप। और यहाँ पर कुछ ऑप्शंस एक्स्ट्रा वगैरह हैं जिन्हें आप नहीं यूज करते हैं उन्हें डिलीट कर देना है। जो आप यूज करते हैं उनकी लिंक यहाँ पर आपको लगा देनी है। जैसे मैं यहाँ ट्विटर, फेसबुक इन सब की लिंक लगाकर सेव पर क्लिक कर देता हूँ। आप इन्हें भी टॉप बॉटम कर सकते हैं। और यहाँ पर पेज रिफ्रेश करेंगे तो ये देखिए कुछ ऑप्शन उड़ गए। अब हम अपने हेडर को एडिट करेंगे। इसके लिए हेडर वाले सेक्शन में जाकर एडिट पर क्लिक करें और यहाँ पर आपको अपना हेडर का टाइटल लिखना है जो आप डिस्प्ले कराना चाहते हैं और यहाँ पर डिस्क्रिप्शन लिखनी है। मैं यहाँ अपनी वेबसाइट से रिलेटेड डिस्क्रिप्शन लिख रहा हूँ, आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं अपनी वेबसाइट से रिलेटेड। और स्क्रॉल करके यहाँ पर बिहाइंड टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन पर ही चूज होना चाहिए और सेव पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पर Website Developers के नीचे हमारा डिस्क्रिप्शन आ गया, let's create website make your career online, जो अभी अभी हमने डिस्क्रिप्शन ऐड किया था। अब अगर हम यहाँ पर टाइटल की जगह एक कोई इमेज अपलोड करना चाहते हैं तो यहाँ अपलोड इमेज फ्रॉम कंप्यूटर पर क्लिक करना है और चूज इमेज पर क्लिक कर देना है। कोई इमेज चूज कर रहा हूँ, अभी मैंने बनाया नहीं है हालांकि इसके लिए, और यहाँ आपको instead of title and description वाले ऑप्शन को चूज करना है और सेव पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर हम रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पर एक इमेज शो हो रही है। मैं यहाँ पर अपना टाइटल ही शो करवाना चाहता हूँ तो मैं एडिट पर क्लिक करूँगा और इसे रिमूव कर देता हूँ। तो अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर करके कर दूँगा तो यह इमेज हट जाएगी। उसके बाद मैं यहाँ पर behind the title and description पर क्लिक करके सेव पर क्लिक कर दूँगा। अब रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पर इमेज हटकर हमारे वेबसाइट का टाइटल आ जाएगा, जो हमारी वेबसाइट का नाम है। तो इस तरह आप हेडर भी मैनेज कर सकते हैं। आइए हम देखते हैं हेडर राइट। हेडर राइट यह एड्स के लिए है। जब आपका AdSense अप्रूव हो जाएगा तो आपको यहाँ पर अपना एड्स कोड प्लेस करना है। मेन मेन्यू को एडिट करते हैं, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट थिंग है। तो इसके लिए यहाँ पर बहुत सारी चीज़ हैं, तो मैं इसे सबको डिलीट कर देता हूँ। आपको भी डिलीट कर देना है क्योंकि अनवांटेड चीज़ें हैं और हम खुद से क्रिएट करेंगे मेन मेन्यू। तो मैं सभी को डिलीट कर दे रहा हूँ। अब इसके बाद यहाँ पर आपको दिखेगा ऐड अ न्यू आइटम, उस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको मेन्यू का इस ऑप्शन का नाम देना है, जैसे मैं लिख रहा हूँ Website Developer, और यहाँ पर लिंक देना है उसका यूआरएल, जहाँ पर डेस्टिनेशन हो, यूजर इस पर क्लिक करेगा तो कहाँ पर पहुँचेगा। मैं यहाँ यूआरएल एक दे दिया और ऐड अप न्यू आइटम पर क्लिक करेंगे, फिर से कोई सा एक बनाएंगे ऑप्शन, मेन्यू ऑप्शन, और यहाँ पर उसका यूआरएल भी नीचे देना है आपको। जैसे मैं लिख रहा हूँ Website Template और यहाँ यूआरएल दे रहा हूँ हैश। हैश मीन्स मैं इसे सब मेन्यू इसका बनाना चाहता हूँ, जिसका आप यूआरएल नहीं लगाना चाहते हैश लगा दीजिए। अब इसका सब मेन्यू बनाने के लिए हमें एक अंडर स्कोर देना है और उसके बाद अपना ऑप्शन लिखना है। मैं जब आपको वेबसाइट पर इसे दिखाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। इसी प्रकार इसमें भी मैं हैश लगा देता हूँ क्योंकि मल्टी ड्रॉप डाउन बनाना है और ऐड अ न्यू आइटम पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर उसके अंदर भी सब मेन्यू बनाने के लिए डबल अंडर स्कोर, यानी एक अंडर स्कोर फिर दोबारा से एक अंडर स्कोर लगा देना है, जिससे यह डबल अंडर स्कोर हो जाएगा। डबल अंडर स्कोर का use multi level drop down के लिए किया जाता है। एक अंडर स्कोर मीन्स सब मेन्यू और डबल अंडर स्कोर मीन्स उसके अंदर सब मेन्यू का सब मेन्यू। अंडर स्कोर कर रहा हूँ और यहाँ पर एक मेन्यू ऑप्शन का नाम लिख रहा हूँ और इसके बाद यूआरएल पेस्ट कर देना है। अगर आपको इसके अंदर भी और सब मेन्यू बनाने हैं तो इस यहाँ पर हैश कर सकते हैं आप। और ऐड अ न्यू आइटम पर क्लिक करके वापस मैं एक और बनाता हूँ सब मेन्यू, डबल अंडर स्कोर लगा रहा हूँ क्योंकि सब मेन्यू के अंदर मुझे सब मेन्यू बनाना है। और यहाँ पर भी मैं अपने उस मेन्यू ऑप्शन का नाम लिखूँगा जो कि मैं ड्रॉप डाउन यानी सब मेन्यू में शो कराना चाहता हूँ। और यहाँ पर लिंक मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ यूआरएल और सेव पर क्लिक कर देना है। इसी तरह ऐड अ न्यू आइटम करेंगे और जितने भी आपको बनाने हैं। मैं यहाँ पर कई सब मेन्यू के अंदर सब मेन्यू बना रहा हूँ। डबल अंडर स्कोर लगाकर मैं ऊपर वाले सब मेन्यू के अंदर सब मेन्यू बना रहा हूँ। अगर आप ट्रिपल अंडर स्कोर लगा देंगे तो सब मेन्यू के अंदर जो मेन्यू है उसके अंदर एक और सब मेन्यू बन जाएगा। और यहाँ पर यूआरएल आपको पेस्ट कर देना है और सेव पर क्लिक कर देना है। अब ऐड अ न्यू आइटम पर क्लिक करके आप ऐसे ही कर सकते हैं और एडिट के आइकन पर क्लिक करके आप इसकी लिंक वगैरह चेंज कर सकते हैं। मैं हैश कर दे रहा हूँ और इसके अंदर मैं आपको एक और सब मेन्यू बनाकर दिखाता हूँ। तो यहाँ पर हमें ट्रिपल अंडर स्कोर यूज करना है क्योंकि इसके अंदर प्रीमियम वर्जन जो मैंने पिछला मेन्यू ऑप्शन बनाया था उस पर क्लिक करने पर एक और ड्रॉप डाउन मेन्यू खुलेगा जो कि तीसरा होगा। तो मैं यहाँ पर कोई टेक्स्ट लिख रहा हूँ शॉपिंग, और यहाँ पर आपको अपना यूआरएल पेस्ट करना है। अब शॉपिंग के पहले मैंने बताया था ट्रिपल अंडर स्कोर, क्योंकि हम सब मेन्यू के अंदर सब मेन्यू जो है उसका सब मेन्यू बना रहा हूँ, तो ट्रिपल अंडर स्कोर। इसी तरह आप और अंडर स्कोर लगाकर और सब मेन्यू क्रिएट कर सकते हैं। अब हम सब मेन्यू से बाहर आने के लिए फ्रंट मेन्यू ऑप्शन बनाने के लिए डायरेक्ट लिखेंगे, इसमें अंडर स्कोर की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर यूआरएल पेस्ट कर देना और सेव पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर हम काफ़ी सारे ऑप्शन ऐड कर चुके हैं। एक आध ऑप्शन मैं और ऐड कर लेता हूँ ताकि मेन्यू कुछ देखने में बड़ा लगे और यूज़र भी कई ऑप्शंस फाइंड कर सकें हमारी वेबसाइट में। तो मैं फॉलो मी ऑन यूट्यूब पर यहाँ पर एक सब मेन्यू बना रहा हूँ माय फर्स्ट वीडियो, और यहाँ पर यूट्यूब वीडियो की लिंक पेस्ट कर दूँगा। सेव पर क्लिक कर देना है। अब ऐड अ न्यू ऑप्शन करता हूँ, एक और सब मेन्यू बना लेता हूँ यूट्यूब के अंदर वॉच शॉर्ट्स। अब यहाँ पर मैं अपने शॉर्ट्स की लिंक लगा देता हूँ, अंडर स्कोर एक लगा रहा हूँ क्योंकि सब मेन्यू चाहिए, और सेव पर क्लिक कर देना है। अब आइए हम आपको मेन्यू दिखाते हैं और यहाँ पर रिफ्रेश करते हैं पेज को। अब देखिए सबसे पहले तो हमारा होम होगा, उसके बाद Website Developer जो हमने क्रिएट किया था, यह सब मेन्यू नहीं है। अब यहाँ पर Website Template, इसके अंदर हमने सब मेन्यू क्रिएट किया। तो इसमें देखिए Website Developer में कुछ नहीं, Website Template के अंदर सब मेन्यू है दो, और ई कॉमर्स के अंदर और सब मेन्यू हो। इसी प्रकार आप देख सकते हैं कितने सब मेन्यू मैंने बनाए थे। इस प्रकार तीन सब मेन्यू बन गए, ट्रिपल अंडर स्कोर मीन्स तीन सब सब मेन्यू, मतलब ड्रॉप डाउन के अंदर ड्रॉप डाउन। और यहाँ फॉलो मी ऑन यूट्यूब पर मैंने दो सब मेन्यू बनाए थे। तो आप इस तरह क्रिएट कर सकते हैं। इसके लिए हम एक अलग से वीडियो भी बनाए, आप उसे भी वॉच कर सकते हैं। अब टिकर न्यूज़ के पर एडिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको डाटा नंबर दिख रहा होगा। यह शो करता है कि आप अपने टिकर न्यूज़ में कितनी पोस्ट की न्यूज़ शो कराना चाहते हैं। मैं यहाँ ट्वेल्व कर दे रहा हूँ क्योंकि वह बहुत ज़्यादा ट्वेंटी वन बहुत ज़्यादा हो रहा था। आप अपने हिसाब से पाँच दस जितना भी करना चाहें उतना कर सकते हैं। तब यहाँ पर जितनी भी टिकर न्यूज़ आएंगी वह ट्वेल्व लेटेस्ट पोस्ट की टिकर न्यूज़ ही आएंगी, बाकी एक्स्ट्रा न्यूज़ नहीं आएंगी। और यहाँ home ads below feature post, यह है ऐड कोड के लिए। ये देखिए यहाँ पर सात सौ अट्ठाईस गुणे नब्बे है।
तो आपको यहाँ पर अपना ऐड कोड पेस्ट करना है अगर आपका AdSense अप्रूव हो गया, ये AdSense के लिए है। और ब्लॉग पोस्ट, इस पर एडिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे फीचर आपको मिल जाएंगे, आप इन्हें ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सबसे ऊपर जो फीचर है थर्टीन, यानी आप होम पेज पर कितनी पोस्ट शो कराना चाहते हैं, तो थर्टीन कुछ ज़्यादा है तो मैं इसे कम कर देता हूँ, यहाँ पर सेवन कर रहा हूँ। आप इसे ऑन ऑफ करके चेक कर सकते हैं, ऑथर नेम वगैरह डिस्प्ले कराना चाहते हैं कि नहीं, ये सब ऑन ऑफ यहाँ से कर सकते हैं आप। और सेव पर क्लिक कर दें। अब इसके बाद चलिए हम साइड बार को एडिट करते हैं। सबसे पहले हम फॉलोअर्स को एडिट करेंगे, एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ इस टाइप का आपको कोड दिखेगा, आपको डरना नहीं है। यहाँ पर L I slash L I आपको ढूंढना है, तो स्लैश एल आई से आपको इंटर मार देना है ताकि आपको पता चल जाए अगली बार एडिट करने के लिए कि यह एक नई लाइन है। जैसे स्लैश एल आई के बाद मैं इंटर मार रहा हूँ, तो आपको इस तरह करना है। और यहाँ पर कुछ लिंक हैं उनको चेंज करना है। जैसे सबसे पहले ट्विटर की लिंक है, आपको ट्विटर की लिंक रिप्लेस करनी है अपनी लिंक से। उसके बाद फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब की। इसी प्रकार आपको सभी लिंक अपने सोशल मीडिया की लिंक से रिप्लेस करनी है और सेव पर क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पर सेट कर चुका हूँ तो मैं सेव पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद रिसेंट, इस पर क्लिक करना है आपको एडिट पर। अब यहाँ पर लिखा है स्पैन क्लास लेटेस्ट पोस्ट, यहाँ डाटा नंबर आपको एडिट करना है, बाकी कुछ नहीं करना है, नहीं तो यह डिस्टर्ब हो सकता है। तो मैं यहाँ सेवन कर दिया, यानी सेवन पोस्ट शो हों। और कमेंट पर भी मैं यहाँ पर डाटा नंबर में सेवन कर दे रहा हूँ, यानी लेटेस्ट सेवन कमेंट शो होंगी हमारे होम पेज पर। तो इसे भी शो करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर रिसेंट और कमेंट दो ऑप्शन है। यहाँ पर अभी चार पाँच कमेंट शो हो रही हैं और चार पाँच पोस्ट, तो मैं सेवन कर दिया हूँ और सेव पर क्लिक कर दे रहा हूँ। इसके बाद यहाँ ब्लॉग अचीव है, यहाँ पर आपको कई ऑप्शन मिल जाते हैं किस तरह आप शो कराना चाहते हैं। ब्लॉग अचीव इस टाइप का है, अभी नवंबर दिसंबर इस टाइप का शो करेगा ड्रॉप डाउन के रूप में। तो मैं इसे फ्लैट लिस्ट कर दे रहा हूँ और यहाँ पर शो ओल्डेस्ट पोस्ट फर्स्ट करके मंथली पर रहने देता हूँ। और यहाँ से आप फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं कि यह किस प्रकार शो हो और सेव पर क्लिक कर देना है। अब हम अगर देखेंगे पेज को रिफ्रेश करके तो चेंज हो जाएगा, मैं आपको लास्ट में दिखाता हूँ। और टैग्स पर क्लिक करना है, यहाँ से हम टैग एडिट करेंगे। बाय फ्रिक्वेंसी मैं कर दे रहा हूँ, मतलब जिस टैग की पोस्ट ज़्यादा रीड हो रही वो टॉप में शो होंगे। और यहाँ क्लाउड पर यानी साइड बाय साइड दिखेंगे टैग। और ऑल लेवल्स या सिलेक्टेड लेवल्स आप कर सकते हैं, जिसमें आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा पर्टिकुलर लेवल। तो मैं यहाँ ऑल लेवल्स कर दे रहा हूँ और सेव पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ कॉन्टैक्ट फॉर्म हम एडिट कर सकते हैं। यह blogger का डिफ़ॉल्ट कॉन्टैक्ट फॉर्म होता है, तो मैं इसे एडिट नाम बस कर देता हूँ, कॉन्टैक्ट मी। अब यहाँ फुटर में देखते हैं रिसेंट इन इंटरनेट, ये सब नहीं शो हो रहे हैं। इन सब के लिए हमें इसे एडिट करना पड़ेगा। होम एड्स बॉटम में आपको AdSense का कोड पेस्ट करना है।
अगर आपका अप्रूव हो, नहीं तो आप रहने दें। और यहाँ कैटेगरीज में आपको वापस सिलेक्ट करना है तो लिस्ट कर दे रहा हूँ। और यहाँ सिलेक्टेड लेवल्स कर रहा हूँ, जिसे मैं सिलेक्ट करूँगा ओनली वही लेवल्स शो होंगे। और मैंने show number of post पर लेवल ऑन किया है, मतलब हमारे लेवल में जितनी पोस्ट होंगी उसके नंबर शो होगा। उस सेव पर क्लिक कर देना। अब उसके बाद रिसेंट इन इंटरनेट, इसको मैं एडिट करता हूँ। यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान देना है, डाटा लेवल, यहाँ पर आपको लेवल अपने ब्लॉग पोस्ट का कोई भी एक लेवल चेंज कर लेना है। जैसे यहाँ कैटेगरीज में दिखेगा तो मैं यहाँ लेवल चेंज कर दे रहा हूँ, class twelfth study, small letter capital का ध्यान देना और डाटा नंबर तीन, यानी मैं तीन पोस्ट शो कराना चाहता हूँ। और पॉपुलर पोस्ट पर क्लिक करना है एडिट करने के लिए, और यहाँ पर आपको दिखेगा तो मैं लास्ट ईयर कर देता हूँ, यानी लास्ट ईयर में जो पॉपुलर पोस्ट है उन्हें शो, और सेवन से मैं इन्हें कम करके फाइव कर रहा हूँ और सेव पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से हमारा यह भी हो गया। अब लास्ट में एक फुटर सोशल विडगेट है, यहाँ से आपको सभी को एडिट कर लेना है। पेंसिल के आइकन पर क्लिक करके आप इसे एडिट कर सकते हैं, इसका यूआरएल वगैरह चेंज कर दें अपने सोशल मीडिया के यूआरएल से और सेव पर क्लिक कर दें तो यह सेव हो जाएगा। और अगर आपको कोई विडगेट ऐड करना है तो यहाँ ऐड अ गैजेट पर क्लिक करना है और यहाँ मैं कुछ भी ऐड कर दे रहा हूँ, जैसे सर्च ब्लॉग सर्चिंग के लिए एक ऐड कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर एडिट कर सकता हूँ सर्च ऑन Website Developers और उसके बाद सेव पर क्लिक कर दें। तो यहाँ पर ये सब हो गया। अब मैं रिफ्रेश करके आपको सभी चेंजेस दिखा रहा हूँ। यहाँ पर मेन्यू वगैरह सब कुछ है, सब मेन्यू, ड्रॉप डाउन मेन्यू जिसे बोलते हैं, ये मेन्यू के अंदर मेन्यू हमने बनाए थे वो सब दिख रहे हैं आपको। और ये टीका न्यूज़ चल रही है और यहाँ स्क्रॉल करके हम देख सकते हैं सर्च ऑन Website Developer जो अभी अभी हमने गैजेट ऐड किया वह भी ऐड है। यहाँ पर रिसेंट डॉक्यूमेंट दिख रहे हैं और यहाँ ब्लॉग अच्छी इस टाइप का दिख रहा है जो कि हमने चेंज कर दिया था। यहाँ टैग्स दिख रहे हैं कि दो टैग्स मैंने बनाए हैं और कॉन्टैक्ट मी, यहाँ पर कॉन्टैक्ट फॉर्म दिख रहा है जो blogger का है। और स्क्रॉल करके हम इसका फुटर चेक कर सकते हैं कि फुटर कैसा दिख रहा है। तो ये फुटर इस टाइप का दिख रहा है, recent in internet popular post हैं। हम इसे मोबाइल वर्जन में भी प्रीव्यू कर लेते हैं। तो मोबाइल वर्जन में कुछ इस प्रकार की आपकी वेबसाइट दिखेगी। इस तरह आप सब कुछ एडिट कर सकते हैं और आपकी वेबसाइट एकदम ब्यूटीफुल वर्डप्रेस वेबसाइट की तरह लग रही है। तो आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें तथा अगर आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस को नहीं देखा तो उसे देखें। हम blogger कोर्स में सब कुछ बताएंगे, blogger को ए टू जेड लेकर एकदम एजुकेशनल blogger template बनाना भी सिखाएंगे। हम blogger theme development का कोर्स लाने वाले हैं,
तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।